हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अल्ताफ शेख। स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल में जिसका नाम है beginner2Professional। दोस्तों एक और video के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं इस video से भी आपको काफ़ी कुछ सीखने मिलेगा। तो चलिए video शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था चौदह तारीख को भी कि मार्केट एक बड़े मूवमेंट की तैयारी कर रहा है, जैसा कि आज हमें देखने को मिला। मैंने उस video में क्लियरली बता दिया था कि मार्केट अगर थर्टी टू थाउजेंड के नीचे जाती है तो वहाँ से एक बड़ी मूवमेंट की तैयारी हो सकती है, जो लगभग लगभग इकतीस हज़ार पाँच सौ के आसपास आ सकती है और वहीं से अपसाइड भी जा सकती है बड़े मोमेंट के लिए। तो मार्केट ने आज ऐसे ही रिएक्ट किया और तकरीबन तेरह सौ पॉइंट अपसाइड का move, one side move market ने आज दिखा दिया है। तो ये तो हुआ दोस्तों आज की बात। चलिए फ्रेंड्स अभी देखते हैं कि कल मार्केट क्या कर सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं देखिए आपको ये वन डे का टाइम फ्रेम में आपको दिखा देता हूँ। मैंने ऊपर से ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया है यहाँ पर। तो इसमें दोस्तों आप देख सकते रहोगे कि वन डे के टाइम फ्रेम में मार्केट एग्जैक्टली इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रही है। मतलब कि अभी के टाइम पे फ्रेंड्स मार्केट इस ट्रेंड लाइन के परफेक्ट ऊपर ही है, मतलब आसपास में ही अभी टच किया हुआ है। तो मैं भी दोस्तों अभी कल के दिन में ये ट्रेंड लाइन हमारा की पॉइंट बनने वाला है। वो कैसे दोस्तों, उसके लिए चलो मैं आपको अभी टाइम फ्रेम चेंज करके दिखाता हूँ। तो मैं अभी यहाँ पे एक घंटे का टाइम फ्रेम ले लेता हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ आ गए हम लोग एक घंटे के टाइम फ्रेम में। तो इसमें आपको काफ़ी कुछ देखने मिलेगा। इसके ज़रिए दोस्तों यहाँ पे ये मालूम पड़ता है हमें कि जो ऊपर वाली जो दोस्तों ये ट्रेंड लाइन जो आ रही है, ये हमारे लिए की पॉइंट का दोस्तों काम करेगा कल के दिनों में। तो दोस्तों वो कैसे देखिए अभी आप यहाँ पे अगर लाइट ओपन होके फ्रेंड्स अगर मान लीजिए मार्केट इसके ऊपर सस्टेन होता है इसी प्राइस पे, मतलब तैंतीस हज़ार पाँच सौ के लगभग आसपास में, पाँच सौ साढ़े पाँच सौ के आसपास में फ्लैट ओपनिंग होकर, तो ये लगभग लगभग दोस्तों कल के दिन में अपने चौंतीस हज़ार के टारगेट को अचीव कर लेगा। ठीक है दोस्तों, चौंतीस हज़ार मतलब thirty nine thousand nine fifty के लगभग आसपास, मतलब चौंतीस हज़ार का टारगेट अपना अचीव कर लेगा अगर फ्लैट ओपन हुआ तो लाइन के ऊपर। अगर सब मान लीजिए दोस्तों फ्लैट ओपन करके अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करते हुए अगर नीचे आती है फ्रेंड्स, तो ये लगभग पहला जो उसका टारगेट बनेगा फ्रेंड्स यहाँ पे, ये बनेगा thirty three thousand two hundred fifty six का फ्रेंड्स, ये इसका पहला टारगेट बनेगा। और इसको ब्रेक कर देगा फ्रेंड्स तो thirty three, thirty three thousand का लगभग इसका टारगेट पहला बनेगा, तैंतीस हज़ार का। ये फ्रेंड्स यहाँ पर थर्टी थ्री थाउजेंड का। तो ये दोस्तों कल के ऊपर डिपेंड होती है। तो मार्केट अगर फ्लैट ओपन होती है ऊपर के साइड जाती है तो दोस्तों थर्टी फोर थाउजेंड का ये टारगेट अचीव करेगा और नीचे की तरफ दोस्तों थर्टी थ्री थ्री थाउजेंड का टारगेट ये डाउन में अचीव करेगा। ये हो गया दोस्तों फ्लैट ओपनिंग की बात। अगर मान लीजिए फ्रेंड्स अगर फ्लैट ओपनिंग ना होते हुए अगर मार्केट अगर इस लाइन के ऊपर ही अगर ओपन हो दो सौ से तीन सौ पॉइंट के गैप अप ओपनिंग अगर दोस्तों कल मार्केट अगर दिखाता है तो दोस्तों मार्केट की ओपनिंग हमें डिसाइड कर डिसाइड और उसका कैंडल डिसाइड करेगा कि मार्केट कहाँ मूव करेगा। अगर मान लीजिए फ्रेंड्स अगर थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अगर ऊपर ओपन होता है, जैसा छः सौ या सात सौ पे, और मार्केट ने कैंडल अगर अप साइड मूवमेंट दिखाया है तो लगभग लगभग फ्रेंड्स ये चौंतीस हज़ार को टच कर देगा। और दोस्तों अगर चौंतीस हज़ार को अगर डायरेक्ट इस मॉर्निंग के पहले ही मतलब मान लीजिए आधे घंटे में अगर टच हो जाता है तो यहाँ से फ्रेंड्स हमारे लिए पी साइड के लिए हमारे लिए एक बाइंग बनती है। कि थर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर फ्रेंड्स कल के दिन में पॉसिबिलिटी नहीं है कि मार्केट इसको क्रॉस करके और ऊपर जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आज के दिन में ही फ्रेंड्स मार्केट ने तेरह सौ पॉइंट का मूवमेंट दिखा दिया है, तो कल ज़्यादा मूवमेंट नहीं कर पाएगा। गैप अप अगर फ्रेंड्स ओपन हुआ, जैसे मैंने और एक बार बताया हूँ, गैप अप अगर ओपन हो जाता है तो थर्टी फोर थाउजेंड तक जाएगा, तो थर्टी फोर थाउजेंड तक जाने दीजिए। उसके बाद में फ्रेंड्स वहाँ से आप एक पी बाई कर सकते हैं कि वहाँ से अगेन वो नीचे डाउन वापस आएगा अपने इस लेवल पर ही। और अगर मान लीजिए दोस्तों अगर गैप अप ओपन होकर अगर रीटेस्ट करने के लिए आता है इस लाइन पर, तो दोस्तों यहाँ से अपना कॉल बनता है इस लाइन को टच करते हुए। अगर गैप अप ओपन होकर रीटेस्ट करता है अपने लाइन को, इस लाइन को रिटेस्ट करने के बाद फ्रेंड्स ये यहाँ से जाएगा अगेन थर्टी फोर थाउजेंड तक, मतलब यहाँ पे रिटेस्ट करेगा तो कॉल में जाना है, और अगर आप ओपन होकर अगर थर्टी फोर थाउजेंड के टच हो जाएगा तो वहाँ से हमें पी बाई करना है फ्रेंड्स। हो गया गैप अप के बाद। और, और अगर फ्रेंड्स अगर मान लीजिए गैप डाउन की अगर मैं बात करूँ तो गैप डाउन अगर फ्रेंड्स मान लीजिए यहाँ पे अगर गैप डाउन ओपन होता है तो पहला जो फ्रेंड्स अगर gap down gap down open होकर अगर अपने इस लाइन को रिटेस्ट करेगा तो ये पहला जो इसका टारगेट होगा दोस्तों ये होगा थर्टी थ्री थाउजेंड का। थर्टी थ्री थाउजेंड के दोस्तों ये अपने सपोर्ट तक जाएगा और इस सपोर्ट को वापस रिटेस्ट करके अगेन ऊपर चला जाएगा। मतलब कल का जो रेंज बनेगा फ्रेंड्स ये एटलीस्ट मान लीजिए दो सौ तीन सौ पॉइंट का रेंज बन सकता है इस मार्केट के अंदर। अगर मान लीजिए ये अगर ये ओपन होके यहीं पे अगर थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास में घूमेगा तो ऊपर ही फ्रेंड्स यहाँ पे रेंज बाउंड की पॉसिबिलिटी भी कल हो सकती है। तो मैंने तीनों ही सिनेरियो यहाँ पे फ्रेंड्स आपके साथ में डिस्कस कर लिया है। गैप अप ओपन हुआ तो thirty four thousand, gap down open होगा तो थर्टी थ्री थाउजेंड और फ्लैट ओपन होगा तो दोनों साइड के चांसेस मिल सकते हैं, ऊपर के और नीचे के दोनों के। और गैप अप ओपन होकर अगर रिटेस्ट करेगा तो अगेन ऊपर के हमें चांसेस मिलेंगे कॉल साइड के लिए, और गैप डाउन होकर अगर रिटेस्ट करेगा तो हमें पुट लेना है। तो मतलब दोस्तों ये पूरा का पूरा कंप्लीट मैंने आपको एनालिसिस बता दिया है आज के जो चार्ट को देखते हुए। तो फ्रेंड्स चलिए अभी इसका कंफर्मेशन मैं option chain में भी ले लेता हूँ। और फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको Fii Dii का जो पार्टिसिपेंट्स है वो भी आपको दिखाना चाहूँगा। उसके ज़रिए भी फ्रेंड्स हमें पता चलता है कि एफ I F I ने कहाँ बाई किया, डी आई ने कहाँ पर बाई किया हुआ है कल के लिए। तो चलिए फ़िलहाल अभी चलते हैं हम option chain पे और वहाँ पे आपको दिखाता हूँ इसका कंफर्मेशन। दोस्तों जब तक option chain में ओपन करूँ तब तक क्या आप ये Fii Dii का जो मैंने डेटा लिया है इसे आप देख लीजिए आराम से। दोस्तों इसमें लेफ्ट साइड में जो है यहाँ पे कॉल साइड है और राइट साइड में जो है पुट साइड है। इसमें दोस्तों हमें देखना क्या होता है कि एफ आई ने क्या किया, माइनस में जो भी फिगर आउट होगा इसका मतलब दोस्तों ये होता है कि ये राइटिंग किया हुआ है इन्होंने। तो यहाँ पे फ्रेंड्स F I I D I I और प्रो, ये तीनों ने ही दोस्तों बाइंग किया हुआ है कॉल में और पुट में, दोनों ही साइड में, सिर्फ और सिर्फ क्लाइंट को छोड़कर। दोस्तों क्लाइंट ये वो होते हैं जो हम जैसे मतलब एक रिटेलर होते हैं जो क्लाइंट में हम लोग काम करते हैं, हमें क्लाइंट बोला जाता है रिटेलर लोगों को। तो क्लाइंट को छोड़कर दोस्तों और किसी ने भी यहाँ पर ना राइटिंग नहीं किया हुआ है। तो मे भी दोस्तों कल का दिन में मार्केट गैप अप ओपन होगा और क्लाइंट लोग सभी लोग ट्रैप हो जाएंगे और F I D I profit में हो जाएंगे फ्रेंड्स। एफ I D I के इससे ये पता चल रहा है अभी केस में। चलिए अगेन अभी अभी चलते हैं हम option chain पर। दोस्तों तो आ गए हम अपने option chain में। option chain को दोस्तों यहाँ पे देखेंगे अगर आप यहाँ पे thirty three thousand five hundred पे अभी मार्केट एट प्रेजेंट पे खड़ी है और जो ऑप्शन में जो डेटा जो अभी बता रहा है ओ आई का वो अभी ज़्यादा यहाँ पे दिया हुआ नहीं है। बट ओवरऑल मैं अगर ऊपर ऊपर से बात करूँ तो थर्टी थ्री थाउजेंड फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सपोर्ट का काम कर रहा है और सपोर्ट के तौर पे यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फोर ओ आई यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट जनरेट हुए है। और अगर रेजिस्टेंस की दोस्तों बात करूँ तो थर्टी फोर थाउजेंड में यहाँ पे seven point three O I generate हुए हैं। तो फ्रेंड्स कल के ओपनिंग पे डिसाइड होगा और जितना भी ये ओ आई जो यहाँ पे दिख रहा है फ्रेंड्स अभी, तो ये कल के दिन में और भी बढ़ेंगे। तो मॉर्निंग में एक बार फ्रेंड्स option chain को देख लेना, तो उसके थ्रू से हमें और कंफर्मेशन हो जाएगा। बट ये जो रेंज है तैंतीस हज़ार से चौंतीस हज़ार, ये रेंज फ्रेंड्स कल के लिए कंफर्मेशन यही रेंज का है, इसी के बीच में मार्केट कल घूमेगी। तो option chain भी हमें यही बता रहा है फ्रेंड्स। और एक बात दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा आपको कि थर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड में कॉल साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो ब्रैकेट के अंदर जो ओ आई चेंज जो माइनस में चला गया है, इसका मतलब दोस्तों ये होता है कि यहाँ से कॉल राइटर जितने भी है ये एग्जिट हो चुके हैं, इसलिए ये माइनस में दिखा रहा है। ये फ्रेंड्स एक, एक तरह का कंफर्मेशन होता है लाइव मार्केट में कि अगर कभी भी किसी भी साइड में अगर कॉल राइटर एग्जिट हो जाते हैं तो उसका मतलब है कि मार्केट उस डायरेक्शन में मूव करेगी, वो भी फास्टली। जैसे कि यहाँ पे thirty three thousand three hundred के नीचे कॉल साइड में देखोगे तो सारा का सारा लाल में यहाँ पे माइनस में दिखाया हुआ है। तो एक ये छोटा सा मैं आपको कंफर्मेशन बता रहा हूँ, तो इसे भी हमेशा फ्यूचर में याद रखिए फ्रेंड्स। तो चलिए हमें चलते हैं वापस अगेन अपने चार्ट पर। दोस्तों तो आ गए हम लोग वापस अगेन अपने चार्ट पर। की पॉइंट तो मैंने आपको बता दिया, ये लाइन कल के दिन में फ्रेंड्स हमारे लिए की पॉइंट का काम करेगा, इसके ऊपर और इसके नीचे। ऊपर में कॉल साइड है और नीचे में पुट साइड, और रिटेस्ट करेगा तो कॉल और पुट दोनों भी मिलेगा फ्रेंड्स। और आज के दोस्तों इस वीडियो में यही एक इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देना था, और जहाँ तक उम्मीद है फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगी। और इस वीडियो के में जिस तरह से मैंने एनालिसिस किया है तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इन फ्यूचर में आप लोग भी इसी तरह से एनालिसिस करेंगे और अपने ट्रेडिंग स्किल को बढ़ाएंगे। ये वीडियो खास करके दोस्तों बिगनर के लिए होगा, ताकि वो अपने ट्रेडिंग स्किल को बढ़ा सके और इसकी मदद से वो काफ़ी कुछ लर्निंग उन्हें हो सके और काफ़ी कुछ सीख सके। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने मिला होगा। और एक बात दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस video KO LIKE करना, SHARE करना और इस चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं अगले ऐसे ही इंफॉर्मेटिव video के साथ। टिल then, तब तक के लिए गुड नाइट, शब्बा खैर एंड स्वीट ड्रीम।